हम और आप तो हैं cricket का fan cricket के बारे में तो आप लोग बहुत कुछ जानते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं cricket में यूज होने वाले bet का कीमत किना है बाई जी मैं local बाजार में मिलता हूँ वो bet के बाद नहीं कर आँ या Amazon वाले bet मैं बात कर आँ उस bet की जो विराट कॉली या Amaz dhoni उसकता है जो रोई शर्मा है उसकते हैं जो हर्धिक पांड्या उसकते हैं या फिर क्रिस्केल से लेकर ABD थै क्या आप जानते हैं उनका कीमत क्या है क्या आप जानते हैं वो बैट कौन बनाता है कैसे बनता है, उनमें एक Olan Specification क्या रहता है और एक बात, ऐसे ही एक पैर आपको Free में मिल सकता है मैं आपको आज ऐसे एक चीज़ बताने जा रहा हूँ ऐसको आपको देर सारा पैसा कमा कर दे सकता है přिया है वो एप Play Store में जाईए और सर्च किले रोज दन देन इसके बाद आ जाईए earn money tap पे और आप पर enter invitation code कीजिए मेरा invitation code है 0608FP सब capital letter में लिखिए और just okay करतीजिए बस आपके पास आगया 50 रुपए यहापर कमाने का और भी जरिया है आप profile complete कीजिए तो आपको coin मिलेगा आप news read कीजिए coin मिलेगा इसके बाद coin जमा करते जाहिए और coin ready होगा पेटियम पे so earn करते रहें जुररी रहसले में और मैं आज आपको सब कुछ बताने वाला हूँ costing से पहले मैं आपको कुछ detailing बता देना चाहता हूँ कोई भी cricket bat बनाने से पहले सबसे पहला जो आता है वह होता है उड क्रिकेट बैंड वीलो उड से बनाये जाता है English Willow सबसे अच्छा माना जाता है cricket bat बनवाने के लिए जो वीलो का पेर 10 से 12 साल पुराना होगा तो उससे बनने वाला बैट सबसे बहतर माना जाता है और इससे कहता है grain और इंटरेशनल खिलाडी बैट का वेट एक किलो 100 ग्राम से लेकर एक किलो 200 ग्राम तक रखते है 35 से 22 मिलिमेटर तक होता है इन बैटों का थिकनेस तो सबसे बहने बात करते है विराट कोली की विराट कोली यूज करते है इंग्लिश विलो बैट जिनका grain होता है 10 से 12 ग्राम वेट होता है एक किलो 220 ग्राम इंग्लिश विलो से बनवा जाता है ये और इस बैट का कीमेट रहता है 22,000 रुपए से लेकर 45,000 रुपए तक तो विराट कोली इतना पैसे में ये खिर लेता है बैट? जी नहीं ये बैट MRF के तरफ से कुद दिया जाता है विराट कोली को जितना भी बैट चाहे वो मंगवा सकता है MRF से उल्टा MRF के जो स्टिकर होता है उनको अपने बैट में लगाने के लिए MRF विराट कोली को पैसा देता है कुछ दिन पहले तक सालाना 3 करो रुपे देते थे विराट कोली को लेकिन अभी अगले 8 साल के लिए वो लोगों रहेगा विराट कोली के बैट पे और इसके लिए MRF विराट कोली के दिया है सिर्फ 100 करो रुपे जी हाँ सिर्फ 100 करो रुपे इस बैट का एज थीकनेस होता है 15,000 से लेकर 30,000 रुपे दर और स्पर्टन के लोगों लगाने के लिए MSD को मिलता है सालाना 6 करो रुपे बात करते हैं केल रहूल की केल रहूल यूज करते हैं एडिडेस पिलनारा एडिशन बैट इस बैट के कीमत है 25,000 से लेकर 40,000 के बीच एडिडेस के लोगों लगाने के लिए केल रहूल को मिलता है सालाना 80,000 रुपे बात करते हैं दा हिट मैन रोई चर्मा की रोई चर्मा के जो बैट है वो C8 कमपनी प्रोवाइट करते हैं और इस बैट का नाम दिया गया है C8 हिट मैन और इनका मुल्य 25,000 से लेकर 35,000 के अंदर होता है और C8 टायर वाले कमपनी रोई चर्मा को सालाना देते हैं 5,000 रुपे बात करते हैं हार्दिक पांडिया की हार्दिक पांडिया यूज़ करते है HG प्लेयर से डिशन बैट और इस बैट का कीमेद है 28,000 से लेकर 45,000 के बीच और HG का स्टुके लगाने के लिए हार्दिक पांडिया को मिलता है 10,000 करण रुपे सालाना अब थोड़ा इंटरनेशनल प्लेयर हो जाए क्रीज़ के लिउज़ करते है स्पार्टान ओथरेटी बैट इनका मुल्य है 30,000 से लेकर 40,000 के बीच और क्रीज़ केल को मिलता है सालाना 3 करण रुपे इसलिए ABWRS यूज़ करते है MRF Genius Elite Edition बैट जिनका कूल मुल्य है 40,000 से 50,000 के बीच ABD को मिलता है इसलिए 2 करण रुपे सालाना तो दोस्तों आपको क्रिकेट के बारे में और क्या का जान करी चाहिए मुझे इंते जारा का दोस्तों के कॉमेंट का